मॉर्निंग बच्चों, आज के हम वीडियो में सोशल एनवायरनमेंट पढ़ेंगे, ठीक है। इसका एक जो डिफरेंट डायमेंशंस हैं, इसके हम डायमेंशन ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट का इकोनॉमिक एनवायरनमेंट हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, सोशल एनवायरनमेंट। सोशल एनवायरनमेंट किससे मिलकर बनते हैं? हम जहाँ हमारा बिजनेस सर्वाइव करता है, एग्जिस्ट रहता है, मतलब जहाँ हमारा बिजनेस है वो किसी न किसी समाज में रहता है ना, तो उस समाज में जो उस जहाँ जहाँ बिजनेस एग्जिट कर रहा है और जिस समाज में रह रहा है वो, ठीक है, वहाँ में वहाँ को कुछ ना कुछ रीति रिवाज और परंपराएँ होंगी ना, तो जो रीति रिवाज और परंपरा जिसके बीच में समाज में रहकर बिजनेस सर्वाइव करता है उसको क्या बोलते हैं, सोशल एनवायरनमेंट। समझ में आया? सोशल एनवायरनमेंट का मतलब ये है कि जहाँ बिजनेस जिस समाज में सर्वाइव करता है, बने रहता है, वहाँ के जो रीति रिवाज परंपराएँ हैं उसको क्या बोलते हैं, सोशल एनवायरनमेंट। इसमें क्या क्या इंक्लूड रहता है रीति रिवाज परंपराएँ में? उनका रहन सहन का तौर तरीका क्या है, उनका उनको पसंद क्या है, ठीक है, क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, उनका एजुकेशन लेवल क्या है, जो पीपल समाज में रह रहे हैं जहाँ बिजनेस सर्वाइव कर रहा है, ठीक है, तो उन उनको क्या ये, ये क्या है, उनका स्टैंड ऑफ लिविंग क्या है, टेस्ट क्या है, प्रेफरेंस क्या है, एजुकेशन लेवल क्या है, ठीक है, उस समाज का जहाँ बिजनेस सर्वाइव कर रहा है। अगर बिजनेस इस कंपोनेंट को, ये जो है ना सोशल एनवायरनमेंट कंपोनेंट, अगर इसको नेग्लेक्ट करता है, ठीक है, तो वो क-, आ, कभी भी बने नहीं रह सकता। क्यों? क्योंकि ये जो है आ, क्या होगा कि अगर वो ध्यान नहीं दे रहा है समाज के लिए, जैसे कोई गुड्स बना रहा है वो समाज के लिए हित के लिए नहीं है, ठीक है, तो एकदम से तो असर नहीं करेगा, लेकिन जब असर करेगा तो वो लंबे समय तक उसकी बैड पब्लिसिटी हो जाएगी, तो लंबे समय तक वो बिजनेस अपने आप को आ, मतलब एक अच्छी छवि नहीं बना पाएगा, ठीक है, बहुत समय लग जाएगा उसको सुधारने के लिए, लंबे समय तक के लिए उसमें बहुत बुरा असर पड़ जाएगा। आ गया कि नहीं समझ में? क्या सोशल एनवायरनमेंट जो कंपोनेंट है अगर उसको वो नेग्लेक्ट करता है, ध्यान नहीं देता है, तो ऐसी कंडीशन में इमीडिएट इम्पैक्ट तो नहीं पड़ेगा, एकदम से असर तो नहीं पड़ेगा, लेकिन जब असर पड़ गया तो लंबे समय तक के लिए उस पर असर पड़ जाएगा। इसके एग्जाम्पल, सोशल एनवायरनमेंट के एग्जाम्पल क्या है? दिवाली, ईद, क्रिसमस, गुरु पर्व हमारे देश में विभिन्न जाति के लोग निवास करते हैं और अलग-अलग त्यौहार मनाते हैं। तो जब भी वो त्यौहार मनाते हैं तो आपने देखा दिवाली के त्यौहार पे मिठाइयों की दुकान लग जाती तो इसकी बिक्री बढ़ जाती है ना मिठाइयों की। और न्यू ईयर, क्रिसमस या कोई भी दिवाली फेस्टिवल पे ग्रीटिंग कार्ड्स वगैरह, घर में सजाने वाली चीज़ें, ठीक है, जो भी सेलिब्रेट, पटाखों की दुकान है ना, ये सब कपड़ों की सब, ये क्या हो जाता है, बढ़ जाता है इनकी सेल।
ऐसे ही आज जो है, आजकल हम लोग समझ समझ लगे, पहले हम लोग खूब ऑयली फ़ूड खाते थे, समोसे, कचौड़ी, पूड़ी, पराठे खूब खाते थे, लेकिन अब हम अब हम जागरूक हो गए हैं कि हमारे हेल्थ के लिए नुकसानदायक है। तो काफ़ी अब अब ऐसा ज़माना आ गया है जो हेल्थ और फिटनेस का ज़माना आ गया कि ध्यान देने के लिए, ठीक है। ऐसी कंडीशन में जब हेल्थ और फिटनेस के बारे में समझने लगे कि उसको मेंटेन करके रखना चाहिए तो उन्हें लोगों को ये भी पता लग गया है कि क्या क्या खाना चाहिए तो इसकी डिमांड वो बढ़ गई वो प्रोडक्ट्स की। जैसे डाइट फ़ूड, डाइट ड्रिंक और नई नई जिम्स भी खुल गई हैं। पहले पुराने बिज़नेस ही हुआ करते थे, अब नई नई चीज़ें आने लगी हैं, ठीक है, हेल्थ एंड फिटनेस को मेंटेन करने के लिए। इंडिया में भी आ, कई प्रकार के सामाजिक परिवर्तन हुए हैं, चेंजेस आए हैं, ठीक है। जैसे कि बताएँ इंडियन सोशल एनवायरनमेंट में क्या क्या हुआ है, किस पढ़े लिख लोग पढ़ लिख गए सब कुछ और समझदार भी हो गए, तो बहुत सारे अपने राइट्स के बारे में वो जानने लगे। तो डिमांड जो का कि जैसे S C S T O B C आपने देखा रिजर्वेशन कोटा रहता है कि उनका कोटा फिक्स रहता है कि उनको मिलेगा, और वुमेंस के लिए भी कोटा फिक्स हो गया है कि जैसे ही जॉब निकलती तो इतना तो क्या देना है S C S T O B C और अल्पसंख्यकों को देना है और वुमेंस को देना है ना, ये कोटा फिक्स रहता है। ऐसे ही डिमांड ये भी बढ़ गई कि जब दोनों मेल फीमेल जब एक जैसा काम करते हैं, बल्कि आजकल तो लड़कियाँ और मतलब ज़्यादा एजुकेटेड, पहले तो उनकी पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया जाता था, अब वो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रही हैं और लड़कों से आगे निकल रही हैं। जब आगे निकल रही हैं, मार्क्स भी अच्छे ले रही हैं और अच्छा काम कर रही हैं, तो उन्हें तनख्वाह भी उसके इक्वली मिलनी चाहिए ना, मेल फीमेल में डिफरेंस नहीं होना चाहिए जेंडर के आधार पर। तो उनकी जो जब स्टेटस अगर सेम है तो उनको वेजेस भी क्या मिलनी चाहिए, सेम होनी मिलनी चाहिए। डिमांड ऑटोमेटिक मशीन और लग्जरी मशीन की बढ़ गई मिडिल क्लास पीपल फैमिली के लिए भी, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए next, social movement to improve education levels of girl. जो समाज में बहुत बहुत आंदोलन हुए कई प्रकार के, जो हमारे देश में नेताओं ने आंदोलन किए। पहले लड़कियों की चाहे मतलब बहुत कम उम्र में ही शादी कर दी जाती थी, उनकी पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था। वो ये सोचते थे उनकी शादी करना, आगे जाके उन्हें रोटी ही बनानी है, तो उनको मतलब यानी ऐसे घर का घर घरेलू काम सिखाया जाता था, पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया जाता था, ठीक है। और ये माना जाता था कि अगर उसे ज़्यादा पढ़ा लिखा दिया तो वो कंट्रोल नहीं रहेगी। तो अब जो लोग पढ़ लिख गए हैं तो जागरूक हो गए कि आ, अगर कुछ नहीं तो जॉब ना करें तो भी मतलब क्या है कि अगर अपने परिवार को अच्छी तरीके से चला पाएगी और बुरे वक्त पे अप, अप बुरे वक्त में बुरे वक्त से निकाल पाएगी, मतलब अगर जो औरत भी कर सकती है, तो ऐसी कंडीशन में क्या हुआ, उनके एजुकेशन लेवल पे भी उसको बढ़ावा मिला। और हेल्थ और फिट फिटनेस जो ट्रेंड है बहुत ज़्यादा आजकल पॉपुलर हो गया। इनके अलावा बहुत सारी चीज़ों में भी परिवर्तन हुआ, लोगों की लाइफ में भी क्वालिटी में भी बहुत परिवर्तन आया।
पहले एकदम सिंपल लिविंग थी, ठीक है? और आज जो वर्क फोर्स भी बढ़ गया वुमन का, वर्क भी, वुमन भी बाहर जाके पहले पहले उनको घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, बाहर जाके भी नौकरी करती हैं, ठीक है? सिर्फ़ अपने शहर में नहीं और बाहर भी जाके, ठीक है? बाहर रहकर भी जॉब करती हैं, अकेले भी रहती हैं। अगर रहना पड़े तो। बर्थ रेट डेथ रेट में भी परिवर्तन आया है। पहले एक साल के अंदर आप लोगों ने इकोनॉमिक्स में पढ़ा है ना इन सब चीज़ों के बारे में, सारे पॉइंट्स के, मैक्सिमम पॉइंट्स के बारे में पढ़ा है कि बर्थ रेट और डेथ रेट पहले जब पहले क्या होता था, बच्चे एक साल के अंदर बहुत ज़्यादा डेथ हो जाती थी, वन ईयर मतलब एक साल भी पूरा कंप्लीट नहीं कर पाते थे और उनकी डेथ हो जाती थी। लेकिन अब जो बहुत मतलब इन लोग जागरूक हो गए, पढ़ लिख गए तो उनको पता है कि क्या खाना चाहिए, किस तरीके से रहना चाहिए और जब बच्चा होता है तो क्या क्या ध्यान देना चाहिए, जिसके कारण बर्थ बर्थ रेट बर्थ मतलब यानी बर्थ रेट में भी पहले मतलब पहले पुराने ज़माने में क्या होता था, बच्चों की बहुत बच्चों को माना जाता था कि भगवान की देन है और जिसके कारण क्या होता था कि बच्चे पॉपुलेशन बढ़ती जा रही थी, लेकिन अब ये समझने लगे लोग, समझदार हो गए और महँगाई भी बढ़ रही तो वो समझने लगे कि अगर हम जहाँ पाँच छः बच्चे रहेंगे, अगर उसकी जगह एक या दो बच्चा रहेगा तो हम उनको बहुत अच्छे से पढ़ा लिखा सकते हैं और उनके लाइफ को और बेहतर कर सकते हैं। और ऐसे ही डेथ रेट भी मतलब यानी अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के बर्थ रेट भी कम हुई और डेथ रेट में भी परिवर्तन आया। कस्टमर का एटीट्यूड भी चेंज हुआ है कि ठीक है, जैसे जैसे मॉडर्न थिंकिंग आई है, उनकी लाइफस्टाइल में भी परिवर्तन हुआ है, नई नई चीज़ों की डिमांड होने लगी, एजुकेशन लिटरेसी रेट भी बढ़ गया है। हाँ कंजू लोगों की कंजप्शन हैबिट हैबिट में भी परिवर्तन आया। पहले ऑयली फ़ूड देसी जो घरेलू चीज़ें बनाती थी, ठीक है, लेकिन आजकल वो चाइनीज़ फ़ूड, ठीक है, उसके ऊपर उनकी डिमांड शिफ्ट हो गई। पॉपुलेशन में भी लोगों को पॉपुलेशन में भी परिवर्तन आया है, ट्रेडिशन, कस्टम, हैबिट सब कुछ में परिवर्तन आया है। वेस्टर्न कल्चर, हम इंडिया में रह के वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं जैसे, ठीक है, तो इस, इस तरीके से समाज में परिवर्तन आ रहा है। अब जैसे देखिए, पहले फॉर्मल ड्रेस पहनते थे, सलवार सूट अब मॉडर्न ड्रेसेस पहनने लगे। अब ये देखिए, आप ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक डिमांड जो चीज़ों की बढ़ गई। फिर उसके बाद क्या हुआ, पहले फूड आइटम्स खुले बिक रहे हैं मार्केट में आजकल, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह आजकल पैक चीज़ें खरीदना कंजप्शन चालू होने लगे। कॉस्मेटिक आइटम की भी डिमांड इंक्रीज़ हो गई। ठीक है, thank you.